हाय गाइस, फिर से मैं आपके सामने आया एक नए वीडियो के साथ। और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है क्लास टेंथ मैथमेटिक्स, और वो भी हमारा अपना प्यारा सब्जेक्ट है स्टूडेंट फ्रेंड एसएफ का बुक, जिसको k c सिन्हा जी ने लिखा हुआ है। और इस चैनल पे आपको एनसीईआरटी और k c सिन्हा दोनों के वीडियो लगातार अपलोड किए जा रहे हैं। साथ ही साथ टेंथ क्लास के तो सारे सब्जेक्ट एकदम लाइन बाय लाइन अपलोड किए जा रहे हैं। तो कोई वीडियो मिस ना करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको जैसे ही वीडियो अपलोड हो तुरंत मिल जाए और आप इसका लाभ उठा सकें। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। जैसा कि कल के क्लास में हम लोगों ने प्रश्नावली एक दशमलव एक का क्वेश्चन नंबर दो और तीन को सॉल्व किया था। आज हम लोग इस वीडियो में, आज के क्लास में ख़त्म करेंगे क्वेश्चन नंबर चार और पाँच। तो दो क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, दो पात्रों में दो सौ पचास और चार सौ पच्चीस लीटर दूध है। देखिए, पात्र का अर्थ होता है बर्तन, पात्र का अर्थ होता है बर्तन। एक बर्तन में दो सौ पचास लीटर दूध है और दूसरे बर्तन में चार सौ पच्चीस लीटर दूध है। ठीक है, पात्र की महत्तम धारिता क्या है? पात्र मतलब फिर बता देते हैं बर्तन, महत्तम मतलब होता है सबसे अधिक, धारिता क्या है मतलब कौन सा बर्तन है जिसकी धारिता सबसे अधिक है। ठीक है ना। अब यहाँ पे महत्तम, महत्तम को हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी अपने शॉर्ट लैंग्वेज में एच सी एफ। तो फिर से हमें इस क्वेश्चन में एच सी एफ निकालना है। जैसे कि क्वेश्चन नंबर हम लोग एक पढ़े थे तो एक नंबर में हम लोग एच सी एफ निकालते थे यूक्लिड के मेथड से। तो उसी मेथड से फिर से इस क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, पात्र की महत्तम धारिता ज्ञात करेंगे, जो दोनों पात्रों के दूध को पूर्ण रूप से माप सकती है। मतलब कितना का वो महत्तम धारिता बनाया जाए कि दोनों जो बर्तन है उस दूध को पूर्ण रूप से क्या करे, माप ले। तो सिंपल सा सवाल है। देखिए दो अंक है, एक है दो सौ पचास और एक है चार सौ पच्चीस। तो पहले तो आप लोग लिख लीजिए, पहले पात्र में दूध की मात्रा बराबर दो सौ पचास लीटर, दूसरे पात्र में दूध की मात्रा चार सौ पच्चीस लीटर। ठीक है, अब इसमें आप लोगों को बताएं कि जब भी एच सी एफ निकालना हो तो अंक चाहे पहले नंबर पे बड़ा हो या दो नंबर पे बड़ा हो, आपको बड़े वाले अंक को ही ए मानना है और छोटे वाले अंक को बी मानना है। तो हम लिखेंगे माना ए बराबर चार सौ पच्चीस और बी बराबर दो सौ पचास। फिर वही प्रक्रिया यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ए बराबर B into Q plus R, A का मान चार सौ पच्चीस, बी का मान दो सौ पचास। अब दो सौ पचास से भाग देंगे चार सौ पच्चीस में, तो दो सौ पचास से चार सौ पच्चीस में जब भाग देंगे तो दो सौ पचास से कम दो सौ पचास और दो सौ पचास दूना पाँच सौ हो जाएगा। और भाग का नियम क्या होता है कि भा, भाज्य से अधिक उसका मान नहीं जाना चाहिए। तो 500 कर देंगे तो 425 से बड़ा हो जाएगा, यानी दो मर्त में नहीं जाएगा, एक मर्त में जाएगा। तो 250 एक मर्त में, ठीक है। अब 250 से कम 250, अब 425 से 250 घटाएंगे तो 5 से 0 गया तो 5 2, 2 से ये 5 नहीं घटेगा तो हार से लेंगे तो 12, अब 12 से 5 घटाएंगे तो 7, अब इसमें से एगो निकल गया है तो 4 से एक निकला तो 3, और 3 से 2 घटाएंगे तो 1, यानी 175 आ गया। तो इतना तो समझ लेंगे आप लोग कैसे यहाँ पे भागफल क्यू का मान, यहाँ पे शेषफल। अब आ-, आपको पता है ना कि ये तब तक प्रक्रिया चलती है जब तक शेषफल 0 न आ जाए। तो यहाँ पर आप देख लीजिए बी के नीचे जो होता है उसको हम लोग क्या मानते हैं जी, ए मानते हैं अगले प्रोसेस में। तो ए बराबर 250, आर के जगह जो होता है उसको हम लोग बी मानते हैं, बी बराबर 175। और फिर लिखेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से ए बराबर B into Q plus R, ठीक है ना। और फिर से अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सजाएंगे। अब ए के जगह ए का मान 250 बराबर का बराबर, बी के जगह 175। अब 175 से भाग देंगे 250 में, तो 175 से भाग देंगे तो फिर दो मर्त में करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो एक मर्त में जाएंगे तो 175 एकम 175 और 250 से 175 घटाएंगे तो आ जाएगा 75। तो फिर शेषफल कितना आ गया, 75। अब बी के नीचे 175 है तो ए का मान 175 और आर के नीचे 75 है तो बी का मान 75। फिर यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से ए बराबर B into Q plus R, A के जगह 175, बी के जगह 75। अब 75 से भाग देंगे तो 75 का 75, 75 दूना 150 यानी 150, तो 175 से वो कम है तो दो मर्त में जाएगा। 175 से 150 घटाएंगे तो 25 बच जाएगा, फिर भी जीरो नहीं आया। फिर अगला प्रोसेस, बी के नीचे 75 है और आर के नीचे 25 है, तो ए बराबर 75 और बी बराबर 25। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से ए बराबर B into Q plus R. और अंतिम स्टेप है ये, ए का मान 75, बी का मान 25 और 25 से जब भाग देंगे 75 में तो ये कट जाएगा, 25 तिहाई 75 यानी तीन मर्त में, और प्लस में आर का मान जीरो। जब जीरो आ गया तो बी के नीचे जो होता है वही हमारा एच सी एफ होता है। तो एच सी एफ कितना आ गया जी, 25। अतः पात्र की महत्तम धारिता कितना है जी, 25 लीटर है, यानी बर्तन अधिक से अधिक कितना लीटर माप सकता है, 25 लीटर। तो इस तरह हमने क्वेश्चन को क्या किया, सॉल्व कर लिया। तो शायद आप लोग क्वेश्चन को समझ गए, शायद क्या मुझे लग रहा है कि आप लोग अगर इसका पार्ट वन देखे होंगे तो ज़रूर इसको समझ गए होंगे। देखिए मैं कोई भी अगर वीडियो अपलोड करता हूँ ना तो पीछे जितना भी वीडियो मैंने अपलोड किया है उसका, उस सब्जेक्ट का डिस्क्रिप्शन में मैं उन सभी सब्जेक्ट का लिंक डाल देता हूँ। मतलब जैसे ये पार्ट थ्री है तो आप लोग इसके डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो इसका पार्ट वन, पार्ट टू ऐसे करके आपको वीडियो डाला गया है, ठीक है ना। तो उसको जा करके आप लोग देख सकते हैं। वो देखेंगे तो ये समझ में बड़ा जल्दी आएगा क्योंकि इस चीज़ को उसमें बड़ा ही डीपली समझाया गया है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
हमारा क्वेश्चन है, एक आयताकार सतह की लंबाई चार हज़ार छः सौ इकसठ मीटर और चौड़ाई तीन हज़ार तीन सौ अठारह मीटर है। इसके संपूर्ण क्षेत्र पर वर्गाकार टाइल्स बिछाना है, इस टाइल्स की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें दो अंक है, एक है छियालीस सौ इकसठ मीटर और एक है तैंतीस सौ अठारह मीटर। तो सेम वही तरीका यूज करना है, बड़े वाले को ए मानना है और छोटे वाले को बी, और इसको सॉल्व करना है तब तक तब तक शेषफल जीरो ना आ जाए। और आप यूक्लिड विधि से सवाल को सॉल्व कर लेंगे। जो भी एच सी एफ आएगा वो टाइल्स की लंबाई लिख दीजिएगा, अतः टाइल्स की लंबाई मान लीजिए जो भी है उसको लिख देंगे, ये सवाल बन जाएगा। तो इसलिए इस सवाल को हम छोड़ रहे हैं, इसको आप लोग बनाएं और नहीं बनता है तो कमेंट करें, इस, इसका भी वीडियो बनाकर अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। और दूसरी बात देखिए, इस चैनल पर अभी केवल टेंथ के वीडियो आ रहे हैं, ऐसा नहीं है कि केवल टेंथ का ही आएगा, आपको नाइन्थ का, टेंथ का, एलेवेंथ का और ट्वेल्थ का चारों क्लास का वीडियो प्रोवाइड करवाया जाएगा सभी सब्जेक्ट का। फिलहाल बहुत जल्द ही आज या कल से ट्वेल्थ क्लास के मैथ के क्लास इस पर शुरू हो जाएगा और एलेवेंथ का क्लास शुरू हो जाएगा जस्ट जैसे ही मैट्रिक का रिजल्ट आता है उसके बाद से मैं तुरंत जैसे ही बच्चे इसमें कमेंट करना शुरू करेंगे अगर कि उनको एलेवेंथ का क्लास करना है तो मैं तुरंत इस पे वीडियो अपलोड करना शुरू कर दूंगा। नाइन्थ के बच्चे अगर कमेंट करते हैं कि नहीं हमको भी पढ़ना है तो उनका भी वीडियो अपलोड करना शुरू कर देंगे। तब तक अभी टेंथ का ही वीडियो अपलोड किया जाएगा और ट्वेल्थ क्लास का। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास आप लोग शेयर कीजिए, आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर पहली बार है तो। अन्य बच्चों से भी कहें कि वे लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें। डेली आपको दो चार वीडियो अच्छे अच्छे मिलते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।